नमस्कार दोस्तों, B-TownHub चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं मगधीरा फिल्म के रीमेक के बारे में। जी हाँ दोस्तों, 2009 में फिल्म आई थी मगधीरा, जो कि तेलुगु लैंग्वेज की फिल्म थी। वो एक सुपरहिट फिल्म थी और उस फिल्म का रीमेक बनने जा रहा है बॉलीवुड में। जी हाँ दोस्तों, उस फिल्म की स्टार कास्ट में लीड रोल में हमें shahid kapoor देखने को मिलेंगे रामचरण की जगह पर। ये आज के वीडियो में तो हम मगधीरा रीमेक के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आप भी अगर मगधीरा फिल्म के ट्रू फैन है और shahid kapoor के ट्रू फैन है तो इस वीडियो को शुरू से लगा के अंत तक पूरा देखना ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो जाए। और अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को लाइक कर दे और शेयर करना मत भूले। तो चलिए दोस्तों, बिना देर करते वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों कबीर सिंह फिल्म साउथ की सुपरहिट फिल्म की रीमेक थी। उस फिल्म के रीमेक के बाद अब, अब shahid kapoor मगधीरा फिल्म के रीमेक में दिखाई देंगे, जो कि फैंटासी एक्शन फिल्म थी और उस फिल्म की स्टोरी लिखी थी के वी विजेंद्र प्रसाद ने। दोस्तों दोस्तों मगधीरा फिल्म को डायरेक्शन दिया था एस एस राजामौली ने। दोस्तों आप तो जानते हैं कि एस एस राजामौली जो फिल्म डायरेक्ट करते हैं उस फिल्म का लेवल एक हाई लेवल होता है। और दोस्तों उस फिल्म की स्टार कास्ट में लीड रोल में मैं रामचरण के ऑपोजिट काजल अग्रवाल, देव गिल, श्री गिल जैसे बढ़िया स्टार देखने को मिले थे। इस फिल्म को तेलुगु लैंग्वेज में बनाया था और उस फिल्म को सक्सेस मिलने के बाद उस फिल्म को डब किया था तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और हिंदी लैंग्वेज में। मगधीरा एक एक्शन थ्रिलर फिल्म थी। दोस्तों उस फिल्म में पुनर्जन्म का दिखाया गया था, जो कि दर्शकों को इस फिल्म की स्टोरी बहुत ही पसंद आई थी। उस फिल्म को 35 करोड़ के बजट में बनाया था और उस फिल्म ने अपने लाइफ टाइम में 150 करोड़ का ज़बरदस्त बिजनेस किया था 2009 में। और इस फिल्म के सॉन्ग, डायलॉग और जो वीएफएक्स था वो बहुत ही ज़्यादा हिट हुए थे। उस फिल्म के सक्सेस के बाद अब 11 साल बाद इस फिल्म का रीमेक बनने जा रहा है बॉलीवुड में और उस फिल्म को भी डायरेक्शन देने वाले हैं एस एस राजामौली। और दोस्तों स्टार कास्ट की बात करें तो बॉलीवुड के हैंडसम हंग shahid kapoor इस फिल्म में रामचरण की जगह पर देखने को मिलेंगे। वहीं दोस्तों काजल अग्रवाल की जगह पर हमें कियारा आडवाणी देखने को मिल सकती है। अगर दोस्तों ऐसा हुआ तो कियारा आडवाणी और shahid kapoor पहली बार कोई बड़ी स्क्रीन पर एक साथ नजर आएंगे रोमांस करते हुए। और दोस्तों इस फिल्म में 400 साल बाद का पुनर्जन्म दिखाया जाएगा, कुछ इस तरह की स्टोरी रहेगी। और इस फिल्म के अंदर हमें दमदार रोमांस देखने को मिला था, जिस तरह से मगधीरा में देखने को मिला था। दोस्तों ये फिल्म की स्टोरी ऑलमोस्ट सेम रहेगी, लेकिन कुछ चेंजेस किया जाएगा। और दोस्तों इस फिल्म का बजट के बारे में बात करें तो इस फिल्म को 55 करोड़ से 60 करोड़ के बजट में बनाया जाएगा और ये फिल्म अपने लाइफ टाइम में 300 से 400 करोड़ का आंकड़ा क्रॉस कर सकती है, ऐसा अंदाज़ा लगाया जा रहा है। तो दोस्तों आप मगधीरा फिल्म के रीमेक के लिए कितने एक्साइटेड है और क्या रामचरण की जगह पर shahid kapoor उनके जैसा रोल कर पाएंगे या नहीं, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।